Hello everyone, Polscience के YouTube चैनल में आपका स्वागत है, आज हम बापिस comparative politics का MCQs, जो आपके हमारे 100 MCQs है, ठीक है? तो उस पे हमारी ये second video है, ये second video है, तो इसमें हम जो है, वो next 50 question जो है, उसी part, मतलब 100 MCQs का second part का part है, उसको हम discuss करेंगे, ठीक है? तो ये आपका सामने पहला सवाल है, तो comparative politics का हम discuss करेंगे, comparative politics, ठीक है? जो हमारे 100 MCQs है, तो उसका हम part second ये आया है, और इसमें भी हम क्या करेंगे? 50 MCQs को discuss करेंगे, ठीक है? तो इसमें जो आपका 51 का जो पहला question है, ये बूश रहा है कि भाई, जैसे different parliaments के जो हैं, वो country to country उनके name vary करते हैं, तो ये बोल रहा कि legislature of France है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? ठीक है, तो legislature of France को क्या कहते हैं? जैसे इंडिया में legislature को parliament कहते हैं, तो France में भी legislature को parliament ही कहते हैं, हाँ, उसके lower house, ठीक है? लोर house को हम, उसके जो lower house है, उसे हम कहते हैं, national assembly, ठीक है? और उसका जो upper house है ठीक है उसका जो अपर हाउस है उसको हम वहाँ पर क्या कहते है सैनेट ठीक है तो यह उसका डिफरेंस है इंडिया में वही अगर हम बात करें तो इंडिया में लोर हाउस को कहते है लोकसभा और अपर हाउस को कहते है रज्यसभा ठीक है तो यह है उसके बाद यह 52 जो है आ तो यह आपको बताना है, तो अगर हम इसकी बात करें, तो आपका जो Finland है, Finland इन में से, बाकी सारी कंट्रियों में two houses है, Finland में आपका जो है, वो आपका unicameral system है, ठीक है, unicameral system मतलब वहाँ पे एक ही house है, उसके बाद आपको पास 53 question है, 53 बोल रहा है कि अगर आपके जो Britain के Parliament म है, जो आपका upper house और lower house है, उनका नाम क्या है? ठीक है? तो अब हमें बहाँ पे पता है house of larts भी है, टूसरा जो house of larts है, वो बहाँ पे आपका upper house है, ठीक है, और house of common जो है वो lower house है, ठीक है? तो इसके regarding आपको याद रखना है कि जो lower house of common है जिसे हम lower house कहते हैं बृटेन में वो वर्ल्ड का सबसे strongest वर्ल्ड का सबसे strongest आपका lower house है ठीक है यह हमेशे याद रखना है बृटेन का lower house दुनिया का सबसे powerful lower house है आपके पास 54 question है कि 54 question है कि वहां पे आपको बताना है कि जो आपका upper house होता है कहां पे रशिया में रशिया में अभी parliamentary मतलब कि जो रशिया है वहां उसे हम कहते हैं federal assembly कहते हैं तो वहां के upper house को कहते है फेडरल कॉंसिल ठीक है अपर हाउस आंसर यह है कि सुबाल पूछा कि अपर हास को क्या कहते है तो वहाँ पे अपर हाउस को कहते हैं फेडरल कॉंसिल और सबसे important है रशिय के regarding जो आपको याद रखना है वहाँ के नौर हाउस को बड़ा unique सा नाम है तो सवाल का आंसर जो है वो भी है ठेक है एक चीज़ याद रखने जपान के पारलिमेंट है उसको हम डाइट कहते है ठेक है यह उसके लिए यूनीक है ठेक है और एक याद रखना यह सवाल बड़ी बार आया गया है ठेक है यह जो MA इंट्रेंस की त्यारी कर रहे हैं जा इवन नेट की भी त्यारी कर रहे हैं उनको भी पूछा जा सकता है ठीक है जा किसी पीएज़ी एमफिल की भी कर रहे हैं तो बहां तो पूछा भी जाता है जेनियो की यहां पूछा गया था कि जो आपका ये शब्द होता है एक ठीक है एक शब्द होता है तोशो तोशो गुडू ये जो शब्द है ये आता है आपके बुटान के पारलिमेंट के साथ ठीक है तोशो गुडू ये हमेशा याद रखना ठीक है डाइट होता है डाइट है जपान का ठीक है जपान के जो उसको डाइट कहते हैं और डूमा जो है वो आपका लोर हाउस है रशिया का उसके अपर हाउस को हम फेडरल कॉंसिल कहते हैं अब यहाँ पे आपका 55 कॉस्चन है 55 कॉस्चन यह बोल रहा है कि भाई आपका जो इंडियन कंसिचुशन अगर हम इंडियन लोगसभा की बात करें तो who among the falling to be the custodian of इंडियन लोगसभा ठीक है इंडियन लोगसभा का custodian कोन होता है ठीक है क्या वो प्राइम निस्टर होता है लीडर आफ अपोजिशन होता है जा चीफ विप आफ दरूलिंग पार्टी होता है जा स्पीकर होता है तो जैसे हम जानते हैं जो लोगसभा होत जबा का वो क्या है स्पीकर आंसर इसका देन आपके पास है 56 ठीक है तो अब who is the real executive in a parliamentary form of government अगर हम बात करें कि parliamentary form of government जैसे इंडिया में है ब्रिटेन में है ठीक है तो यहाँ पे real executive कोन सा होता है real executive means कि real में power कोन exercise करता है जैसे ब्रिटेन की बात करें मलब क्यों जो है वो आ अबर exercise करते है वो करती है cabinet ठीक है और cabinet का head होता है PM तो जो parliamentary democracy होती है इंडिया भी parliamentary democracy है और main होता है यहाँ पे cabinet तो answer इसका B है कि parliamentary democracy में real executive कोन होते है वो होती है cabinet अच्छा ठीक है इन मैंसे आपको बताना है 57 का कि इन मैंसे कौन सा इंडिया में nominal executive है ठीक है कि मलब जिसको हम कह सकते हैं कि constitutional mention है मगर उसके पास वो real power जो है वो exercise नहीं करते तो वो है हमारे पास अपना president ठीक है और then इसका तो मैंने answer भी दे दिया है कि 58 का है कि in which of the falling country the nominated executive तो यह आपको याद रखना है कि nominated executive जो है वो होते हैं आपके chill में ठीक है उसके बाद इसमें बताना है कि 59 है जो which of the falling country possess आपका plural executive ठीक है तो जो आपकी plural executive है मलब कि जहांपे executive जैसे एक हो गया कि जैसे USA है कि president है vice president है तो सीधा यहाँ पे कोई plurality नहीं है यहाँ Switzerland का case थोड़ा सा अलग है अपना Switzerland में क्या होता है जो आपका parliament होता है उसमें जो main होते हैं बहां पे होती है federal council ठीक है क्या होती है federal council होती है ठीक है जिसके seven member होते है जो इसका head होता है उसको हम बोलते है federal chancellor क्या बोलते है यह chancellor क्या होता है यह chancellor क्या करता है यह जो होता है president हो गया जैसे तो इनी साथ में से जो है वो एक head होता है ठीक है तो इसलिए Switzerland में जो है वो आपका plural executive का concept है then 60 question 60 question है कि जो आपका executive in India ठीक है तो executive जो इंडिया में है उनका pattern क्या है अब मैं बता दूँ इंडिया में न दो तरीके के मलब कि अगर executives की बात करें तो एक तो जो है अगर हम cabinet की बात करें ठीक है अगर हम PM की बात करें ठीक है तो ये जो pattern है इंडिया में ठीक है जा इवन की हम bureaucracy की बात करें जो मलब आपके permanent executives होते हैं ठीक है अगर हम bureaucracy की बात करें ठीक है तो ये आता है आपका Britain से ये question बिल्कुल सीधा नहीं है हमें दो pattern समझने होंगे इंडिया थोड़ा सा मिक्स्चर है तो इंडिया में यह आता है हमारा कहां से यह आता है वरिटेन से ठीक है और उसके बाद अगर हम बात करें प्रेजिडेंट की ठीक है प्रेजिडेंट की बात करें और उसके बाद बाइस प्रेजिडेंट की बात करें तो यह जो दुन्नों ये हमारा आता है अमरीका से ठेक है तो ये दोनों पर आता है अगर जो है आपका सवाल है कि कौन से प्रिजिडेंट है गिवन अपस्टन मैसेर जिंदर परसाद, एसरादा करिशन, जाकिर हुसैन, जा उपर वाले ए भी दोनो जो पूरी दो टर्म्स जो है वो आपके प्रेजिडेंट के ओफिस में जो है प्रेजिडेंट के ओफिस में जो है वो रहे हैं ठेक है प्रेजिडेंट के ओफिस में रहे हैं तो ये हमारे हैं आंसर के तोर पे रिजिंदर पर साथ ये जो है जैसे इंडिपेंडेंट हुआ तो ये जो है टू टरम्स जो है ये ओफिस म की बात करें तो कौन है वो है प्रेजिडेंट ठेक है यूएस की हैड की बात करें तो कौन है वहाँ भी प्रेजिडेंट है अगर हम बात करें ब्रिटेन की ठेक है तो ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन का है एड आफ दी स्टेट जो है वो कौन है वो है क्यों ठीक है तो अब यहां पर क्या है कि उसे को तो अलग केस है वहां पर प्रेजिदेंशल सिस्टम है ठीक है तो Parliamentary Government जो होती है वहां जो Head है वह आपका एलेक्टेड भी हो सकता है नॉमिनेटेड भी हो सकता है ठीक है और Harry डिटरी भी हो सकता है तो इसका answer जो है वह आपका D है ठीक है 63 है कि parliamentary form of government जो है, वो सबसे पहले evolve कहां हुई, तो ये बहुत ही simple answer है इसका, कि parliamentary जब भी हम, मलब parliamentary form of government की बात करते हैं, जिसे हम West Minister कहते हैं, तो वो आपका evolve हुआ, Britain में, ठीक है, तो Britain जो है, वो आपका ये answer है, ठीक है, parliamentary form of government, ठीक है, उसके बाद जो है, आपका 64 है, ठीक है, real executive, ठीक है, Britain, England की बात कर रहे हैं, तो England में क्या है, आपका क्या है, parliamentary system है, ठीक है, तो real executive क्या होते हैं, ठीक है, real executives होते है, cabinet, ठीक है, cabinet में क्या होते है, ministers होते हैं, यहाँ पे minister option है, ठीक है, तो who is the real executive in England, तो यहाँ पर आगया आपके Ministers ठीक है? 64 का आपका answer नमबर भी आ गया उसके बाद यहाँ पर हम पहले सवाल को समझेते हैं, वह बोल रहा है कि, इनमें से कौन सी country है, ठीक है? हमें यह बताना है, 65 का कि इनमें से कौन सी country है, जिसमें parliamentary system नहीं है, ठीक है? तो parliamentary form of government नहीं है, त question आपके पास यह है कि अभी जो है president के election कौन जीत के आया है वहाँ पे और वो कौन सी party का बंदा है ठीक है तो यह आप जो है comment में कर सकते हैं उसके बाद 66 है ठीक है 66 जो है सवाल वो पूछ रहा है कि legally who has the power to dissolve the lower house in the parliamentary form of government, parliamentary form of government अगर हम यहाँ पे बात करें इंडिया की ठीक है हम मतलब की बात करें इंडिया की तो यहाँ पे जो है आपके president जो है on the, मतलब की जो president है जब आपका no confidence motion पास हो जाता है तो president जहाँ पे head of the state है ठीक है तो अगर हम 66 की बात करें तो आपका answer बनता है B ठीक है आपके head of the state जो है वो power रखते है dissolve करने की ठीक है उसके बाद आपका 67 question है आपका presidential system पे ठीक है तो presidential system होता है ठीक है उसमें जो head of the state है ठीक है जैसे आप मान लो की US का president है ठीक है जैसे अभी Trump था तो इसमें क्या होता है कि cannot be removed by the legislature कि जो आपका head of the state होता है presidential system है वो legislature उसे remove भी नहीं कर सकता जा legislature के दवारा remove किया जा सकता है जा legislature के दवारा remove किया जा सकता है पर ये बड़ा difficult process होता है ठीक है तो इसका जो आपका 67 है ठीक है अगर 67 की बात करें तो इसके लिए C valid है अगर हम Trump की ही बात करें ठीक है तो अब America में ये रहता है कि जो एक बार President Elect हो जाता है वो चार साल office रहता ही रहता है ठीक है क्योंकि वहाँ पे जो आपको President को remove करना होता है जो President का removal की बात होती है ठीक है वहाँ पे जो है मतलब कि बहुती rigidity है President को remove करना मुश्किल बात है ठीक है तो इसका जो answer है कि President को legislature remove कर सकता है बट वो जो process है वो बड़ा difficult होता है तो आपका answer 67 का C जो है वो correct है उसके बाद अगर हम बात करें तो 68 की ठीक है अब आपका एक होता है कि judiciary के पास power होती है कि वो law को क्या कर देती है invalid declare कर सकती है ठीक है constitutional ground पे तो ये कह रहा है सवाल कि जब judiciary आपके law को invalid declare करती है on constitutional ground उसको कौन सा concept कहते है judicial review कहते है ठीक है activism कहते है जा supremacy कहते है जा absolutism कहते है ठीक है तो इस concept को कहते है हम judicial review और India जो है हमारी democratic country है constitution को फाल्यो करती है तो यहां पे जो हमारा article जो है ठीक है article जो हमारा 13 है ठीक है तो ये हमारी बात करता है judicial review की ठीक है ये बोलता है कि अगर कोई कोई भी ऐसी चीज law में पास होती है जो constitution की spirit को sport नहीं करती तो then उसको judiciary null and wide declare कर सकती है ठीक है तो 69 question है कि USA में ठीक है और जो India judge of the supreme court are appointed by ठीक है तो जैसे India और USA में जो आपके judge है supreme court के वो कोन अपाइंट करता है तो इसका बड़ा simple सा answer है वो करता है हमारा president और वहां का भी president ठीक है question number 70 ठीक है तो 70 की बात करें ये बोरे हैं कि जो judicial review है ठीक है उसकी power extra constitutional है un-constitutional है constitutional है जा none of the above है ठीक है तो 70 का हमें ये बताना है तो judicial review हमारे constitution में mention है तो उसकी power constitutional है ठीक है उसके बाद आपका question है 71 71 बोल रहा है कि जो आपका concept of rule of law है ठीक है ये कहां का feature है मतलब main feature जो है rule of law कौन सी country के साथ associate होता है तो rule of law की जब भी बात आती है ठीक है तो rule of law आपका associate होता है British constitution के साथ ठीक है तो ये मतलब कि rule of law जो है main जो उसका काम है वो British जो है British जो है अपना constitution के साथ associate होता है उसके बाद 72 72 बात कर रहा है जो आपका rule of law का एक concept है ठीक है वो किसके साथ associate किया जाता है कौन से author ने जो है rule of law का concept जो है वो advocate किया अपनी writings में तो उसका जो है बहुत simple सा answer है वो है AB dicey 72 का आपका C है then उसके बाद जो है जो AB dicey जो है उनकी book के बारे में कि हमें ये बताना है कि जो उन्होंने जहां पे rule of law की बात की है ठीक है AB dicey rule of law की बात कोन सी book में करते है तो उनकी जो book है वो book है ये वाली An Introduction to the Study of Law Constitution ठीक है तो ये है Treaties on Civil Government or Constitution Law of Britain ये नहीं है उनकी book है An Introduction to the Study of Law Constitution जिसमें उन्होंने बात की थी rule of law की ठीक है उसके बाद आपका 74 है वो बोल रहा है ये बहुत important है ठीक है तो 74 जो है वो important हो जाता है 74 जो है कि इसमें बताना है कि USA का कौन सा popular case है ठीक है यूएस की judiciary में जिसने आपके judicial review को review का जो concept है इंट्रोड्यूस किया ठीक है तो ये मैं बता दूँ 1803 में ठीक है एक वहाँ पे case हुआ था ठीक है जिस case को हम जानते हैं आपका मैरवूरी बर्सिस मैडिसन केस जो है 1803 में जिसने आपका judicial review का concept जो है वो आपका लेके आए थे यूएस में और इस concept के आगे था कि constitution की spirit के साथ अगर कोई भी laws, act, ordinance जो मतलब की sport ना करे तो उसको judiciary जो है वो null and white medicine जो case है उसने जो है जो judicial review का जो concept है वो आपके यूएस में लेके आया ठीक है तो then आपका जो है बोहरा कमेटी आ जाती है ठीक है तो बोहरा कमेटी किसके बारे में थी 75 question है कि जो बोहरा कमेटी थी वो किसके बारे में थी वो क्या मतलब उसका जो main function क्या था तो बोहरा कमेटी जो है वो आपकी 1993 में जो है report summit करती है तो इसका जो main काम था ठीक है क्या वो socio economic nexus था ठीक है political industrial nexus था religion politics nexus था जा crime politics nexus था ठीक है तो actual में जो आपकी बोहरा कमेटी थी वो आई थी politics criminal और जो आपके मतलब की एक जो corporate है ठीक है उनके nexus को इसने उसके बारे में बताय था तो ये आपको मतलब इवन की criminalization आप politics थी तो ये थी crime और politics का जो nexus है ठीक है तो ये 75 का आपका D answer है उसके बाद अगर हम बात करें तो मैंने उपर बता भी दिया तो बोरा कमेटी ने जो है अपनी report का submit की ठीक है ये सवाल है ठीक है तो remote जो है वो submitted जो है उन्होंने 1993 में जो है वो report submitted की ठीक है उसके बाद जो है आपका The Government of India Appointed Mandal Commission Mandal Commission जो है वो आपका backward जो है backward classes के लिए ठीक है उपाइंट किया गया था ठीक है तो ये हमें बताना है कि ये कौन सी date में जो है वो आपका backward classes वाला Mandal Commission उपाइंट किया गया था तो Mandal Commission जो है वो आपका मलब कि socially और economy जो backward classes है उनके लिए पाइंट किया था तो ये establish हुआ था एक जून 1979 में ठीक है तो approximately अगर आप करो तो 9080 वाला जो आपका question है answer है जो वो मलब की सही है ठीक है तो इसमें जो है वो आपका मलब की next question उसी पे है कि ये simple है मलब इसको हम कोई ज़्यादा नहीं है तो उसके बाद आगया 78 की recommendation by the mandal committee provide तो आपके mandal commission की आपको क्या बताना recommendation बतानी है कि उसने कितनी recommendation की थी OBCs के लिए actual में ये क्या था ये था OBCs के लिए था तो इसने बात की थी 27% जो आपकी reservation की बाद की थी आपके mandal committee ने ठीक है तो then जो है So, sorry उसके बाद 79 जो है उसके बाद आपका जो है SCST ठीक है आपका जो SCST जो commission है ठीक है National commission तो ये बना 2000 जो SCST commission था पहले सबसे जो पहले ठीक है तो ये आया है आपका 1978 में ठीक है तो अब ये बता रहा है कि who was the first chairman of SCST ठीक है तो यहाँ पे जो है ये जो पहले जो सबसे पहले chairman थे जब 1978 में जो है वो commission on SCST बना तो उसके थे ये बूटा नहीं है ये sorry ये बोला पासवान बोला पासवान आपके शस्तरी है ये आपके first commission थे ठीक है उसके बाद उसके बाद है कि who is the present chairman of the nation commission for schedule cast ठीक है तो ये हमें बताना है कि जो आपका मलब की national जो आपका मलब की जो अभी comment wait हाँ जो जो अभी आपका who is the present chairman of the nation commission for schedule cast कि ठीक है कि बूटा सेंग है ठीक है जा डक्टर पी एल पूनिया है जा सूरजवान है ठीक है तो ये आपका answer है इसका answer जो है अभी के लिए जो है इसका मलब की none of these है ठीक है और जो आपके सूरज यहाँ पे जो आपके सूरज बहन है पे बना था यह बना था आपका 2004 में और सूरज बहन जो थे वो आपके पहले मतलब की जो थे चेर मैं थे इस कमिशन के ठीक है यह आपके लिए फेक्ट है ठीक है उसके बाद जो आपका International Human Rights Day है ठीक है तो यह सिंपल सा सवाल है International Human Rights Day जो है Human Rights Day जो वो है वो कब अब्जर्ब किया जाता है तो यह सिंपल आंसर है इसका 10 December को जो है वो आपका 10 December 1948 को जो है वो आपका पहला जो Human Rights International Human Rights जो है इस Date को जो है वो डिकलेर किया गया देन जो है 82 ठीक है Protection of Human Rights Act जो है वो इंडिया में कब पास किया गया Protection of Human Rights Act जो है तो इसका जो है यह हुआ था आपका 1993 में Protection of Human Rights Act आफ इंडिया ठीक है तो यह हुआ था 28th अब यह आजकल क्या करते हैं Dates बगारा भी बूश देते हैं तो यह 28th January 1993 में जो है वो आपका Protection of Human Rights Act आफ इंडिया जो है वो पास हुआ था ठीक है तो इसी ने जो है वो आपका जो मतलब की National Human Rights Commission है ठीक है तो उसको लेके आये थे ठीक है जो 12 October 1993 में पास हुआ था तो देन जो है आपका 83 83 में बताना है जो आपका Universal Declaration of Human Rights है ठीक है उसके मतलब वो क्या consist करता है जैसे मतलब उसकी composition जो मतलब की वो कैसे constitute करता है कितने parts है ठीक है कितने article है तो उसके जो article है वो 30 article है ठीक है यह हमें याद रखना है Universal Declaration of Human Rights के 30 article है ठीक है उसके बाद जो है जो Journal Assembly ठीक है न तो International जो आपका जो Covenant on a Civil and Political Rights है ठीक है यह कब force हुआ ठीक है International Covenant on Civil and Political Rights यह जो है मतलब की जो introduce किया गया वो 1966 में हुआ लेकिन जो इसका answer है वो past जैसे हम force करने की बात कर रहे है 1976 में ठीक है तो 84 का आपका जो है वो है General Assembly में International Covenant on Civil and Political Rights पे आपका 1976 में जो है वो force में हुआ आया उसके बाद 85 जो है आपका की the power of appointing and removing the chairperson of a national human right commission NHRC की जो मतलब की chairperson है उसको remove करना ठीक है और office में रखना उसकी power कोन रखता है तो ये इसका answer बहुत ही simple है that is a president ठीक है उसके बाद 86 ठीक है आपका सवाल है ठीक है की who was the first chairperson of national human right commission 1993 में आया ये तो इसके जो पहले जो chairman थे वो थे आपके justice रंगा नात मिश्रा ठीक है ये क्या थे ये chief justice आफ इंडिया भी रहे हुए है ठीक है CGI ये इंडिया के भी रहे हुए है तो chairperson of national human right commission जो थे वो थे आपके first जो आपके CGI justice रंगानात मिश्रा ठीक है उसके बाद 87 87 बोल रहा है की who is the present chairperson of national women's commission in India who is the present ठीक है कि अभी जो है वो chairperson national woman commission की कोन है गिरी राज व्यास है जाइतरी पतनायक है ममता शर्मा है ठीक है तो अभी जो है आपकी मतलब की आपका जो present chairperson है ठीक है तो वो है हमारा उनका नाम है रेखा शर्मा ठीक है रेखा शर्मा जो है वो अभी आपकी present chairman है और ये जो आपकी गिरी जिया व्यास है ये आपकी first जो है वो chairperson थी ठीक है 87 का ये याद रखना national woman commission in India पे first जो उनकी chairperson थी वो थी गिरी जिया व्यास और अभी की जो है वो है रेखा शर्मा इन से पहले थी ममता शर्मा ठीक है तो ये इनका है उसके बाद ये थोड़ा सो question में कोई problem है उसके बाद जो है जो आपका 89 सवाल है वो discuss कर रहा है कि world summit on sustainable development took place in ठीक है तो ये जो आपका 89 है ये बात कर रहा है कि जो आपका world summit था sustainable development पे ये कब जो है मतलब कि कब हुआ इसका कब took place हुआ तो इसका जो आपका answer है ठीक है तो ये हुआ था आपका 26 August ठीक है 26 August से लेके 4 September 2002 तक ठीक है तो ये जगा थी आपका South Africa ठीक है जोहन्सवर्ग South Africa ठीक है तो ये हुआ था D इसका correct आपका जो world summit on sustainable development है जो वो हुआ था ठीक है जोहन्सवर्ग South Africa में 26 August से लेके आपका 4 September तक ठीक है तो इन जो है next question है next question है कि वही आपका जो world environmental day है ठीक है ये simple question है world environmental day जो है वो celebrate कब किया जाता है तो September 6 को जून 5 को किया जाता है October 16 को किया जाता है ऑप्रेल 4 को किया जाता है तो आपका world environment day जो है वो आपका June 4 को celebrate किया जाता है ठीक है UN Conference on Environment and Development ठीक है UN Conference on Environment and Development ठीक है वाज हेल्ड एट ठीक है तो इसको जो है 1992 में जिसे हम Earth Summit के नाम से जानते हैं ठीक है ये आपका हुआ था Riyadu January में ठीक है Brazil में है Riyadu January जहां पे 1992 में जिसे हम Earth Summit भी कहते हैं ठीक है ठीक है तेन आगया आपका 19 विच आरगन आफ युएन हैस दा पावर तू मिंटें पीस स्कूरिटी आल ओवर दा वर्ल्ड ठीक है कौन सी जो आपकी United Nation की Organization का जो मलब की Main Part है United Nation का जो मलब पार्ट है ठीक है उसके 6th पार्ट है उसमें से कौन सा पार्ट है जो Main काम करता है किसका Peace Maintenance का काम करता है ठीक है Peace Maintenance का काम कौन करता है इन सारे के सारे जो आपके Given Option है Economic and Eco Soak करता है Security Council करता है UNESCO करता है जो General Assembly तो Answer है इसका Security Council Peace और Security की बात आपका Eco Soak करता है ठीक है Then जो है Simple सा सवाल है 1993 कि IPCC किसके लिए Stand करता है Intergovernmental Panel on Cultural Change International Program on Climate Change Intergovernmental Panel on Climate Change तो जैसे कि हम जानते है जो IPCC है वो हमारा बात करता है Intergovernmental होता है और ये जो है Panel है Climate Change पे तो इसका Answer जो है वो आपका C है IPCC Stand for Intergovernmental Panel on Climate Change तो correct answer ही जो है वो C है IPCC का मतलब ये होता है उसके बाद जो है यहाँ पे सवाल है ये भी Simple सवाल है कि अमरिकन World Trade Center पे टेरिस्ट ने Attack कब किया था ठीक है जिसको हम 911 कहते है ठीक है तो 94 का जो है आपका C है ठीक है I hope कि मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ लेकिन ये है कि आपको Maximum Fact पता चल जाए तो American World Trade Center पे जो है वो जो है वो September 11, 2001 में हुआ था देन आजाता है आपका Mumbai Terrorist Attack ठीक है ये जो है ये कब हुआ ठीक है ये Mumbai Terrorist Attack जो है ये Factual Question है ये आप याद रख लेना Terrorism and Globalization ठीक है ये बुक किस ने लिखी है, तो ये बुक लिखी है, मैं ज्यादा इस पर टाइम नहीं लूँगा, James D. Kirans ने, ठीक है, तो ये terrorism and globalization पर क्योंकि दो कोशन थे उपर terrorism पर, उसके बाद एक और बुक है, जिसका नाब है, Inside Terrorism, ठीक है, तो ये भी आप याद रखना है, ये बुक ल constitution, किसका है, world का, oldest constitution बताना, world का, ठीक है, तो oldest constitution की बात करें, तो हम वो आजाता है, हमारे पास, Britain, अगर हम written constitution, old written constitution की बात करें, तो वो हमारे पास, ये आ जाता है, USA, ठीक है, तो बट, जो इस सवाल का answer है, जो oldest constitution की बात हो रही है, तो वहाँ पे हमारा answer क्या है, answer है, हमारा A, उसका है Britain, ठीक है, उसके बाद, उसके बाद आपका, आपका सवाल है, अगला, ठीक है, ब्रिटेन, कितनी, ब्रिटेन की कितना party system है, मतलब, अबलीक में बताना है, one party है, two party है, multi party है, ननावदावब है, तो 99 का जो है, ब्रिटेन में जो है, वो आपका two party system है, ठीक है, two party system ह और वहाँ पे जो आपका main parties है ठीक है एक है वहाँ पे conservative party जिसका भी mauris johnson जो ruling party का leader भी है ठीक है और conservative party ठीक है और वहाँ पे दूसरी जो party है वहाँ पे labor party है ठीक है तो अगर आप seriously ये जो वीडियो देख रहे हैं तो please comment करना कि जो अमरीका है वहाँ की दो अमरीका की दो party हों के जो नाम है main party जो है उनके नाम आप comment में mention करना उसके बाद आजाता है magna karta magna karta जो है वो आपका जैसे मतलब की main document था जो आपका constitutionalism की शुरुआत जो करता है आपका ब्रिटेन में ठीक है तो ये किसने sign किया था ये हमारा सवाल है ठीक है तो जो magna karta है वो 12 15 में आपका जो john king john थे उन्होंने sign किया था तो ये आपके जो थे आपके 100 question थे किस पे 100 question थे आपके comparative politics पे I hope कि आगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ठीक है तो ये आगर व subscribe जरूर करना